नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूँ अपने सभी प्रिय दर्शकों का। जनवरी 2023 चल रहा है, नए साल में प्रवेश कर चुके हैं हम और जनवरी का दूसरा सप्ताह 8 तारीख से लेकर 14 तारीख के मध्य आपके लिए क्या लेकर आ रहा है ये मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। आप जो भी लोग अपनी चंद्र राशि से इस वीडियो को देखेंगे, नाम राशि से देखेंगे, उनको ज़्यादा लाभ होगा। आप वैसे भी अगर आप देखेंगे तो भी आपको लाभ होगा। और ये साल आपके लिए और उन्नतिदायक रहे, इसके लिए हम आपको कुछ उपाय भी बताएंगे जो वीडियो के अंत में होंगे, जिनको देखना भी आवश्यक होगा। आज आपका जन्मदिन है या इस सप्ताह में आपका जन्मदिन है, तो आपको ढेरों ढेरों शुभकामनाएं और आप खुश रहें, प्रसन्न रहें। और अब जानिए Saptahik Rashifal अपनी राशि का। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को दबा दें, Facebook और Instagram पर भी हमसे संपर्क जोड़ लें। आपकी राशि के बारे में अब शुभारंभ करते हैं। सप्ताह के शुरू में संकेत मिल रहे हैं कि आपको आपकी माताजी की सेहत की चिंता सताती रहेगी। आपको घरेलू मुद्दों पर थोड़ी सी मानसिक चिंता सताती रहेगी। घर के काम, ऑफिस के काम आपके लिए अशांति पैदा कर सकते हैं। सप्ताह के मध्य में आपको कुछ पेट संबंधी विकार हो सकते हैं। गैस, एसिडिटी, पेट दर्द की समस्या परेशान कर सकती है। शिक्षा और भावनात्मक संबंधों के लिए यह समय ठीक रहेगा। बच्चों की पढ़ाई लिखाई अच्छी रहेगी। दिल से जुड़े हुए रिश्ते अच्छे रहेंगे। अचानक से बच्चों से माता-पिता के मतभेद हो सकते हैं, बच्चों के आपसी मतभेद हो सकते हैं, परिवार में कलह कलेश हो सकती है, जिसके लिए आपको बहुत अलर्ट रहना होगा और बहुत ध्यान रखना होगा बच्चों की छोटी-छोटी लड़ाई झगड़ों पर। सट्टा जैसी गतिविधियों के लिए समय औसत रहेगा। सामाजिक रूप से आप प्रभावशाली व्यक्तियों के साथ बैठकें करेंगे, फायदेमंद साबित होंगी ये बैठकें। इसके साथ साथ अपनी कुशलता और प्रबंधन से आप बिगड़े हुए कामों को बनाने की पूरी कोशिश करेंगे, जिसकी तारीफ भी होगी। सप्ताह धीमे धीमे चलता जाएगा आगे की तरफ। आपके शत्रु बढ़ेंगे, आपको ऋण लेना पड़ सकता है, कुछ रोग आपको हो सकते हैं, जिन सबको आपको स्वयं ही हल करना पड़ेगा। यानी परेशानियां जब आएंगी तो आप अकेले उनसे लड़ेंगे, अकेले ही आपको समाधान ढूंढना है, आपको अपनों का साथ कम मिलेगा। आप थोड़े से व्यस्त रहेंगे, परंतु घटनाएं जो हैं वो होकर रहेंगी। आप व्यस्त रहेंगे, योजनाएं भी आपकी सफल नहीं होंगी, परेशानियां अलग से परेशान करेंगी। तो योजनाओं की असफलता और परेशानियों का आना आपके उत्साह को कम कर देगा। ऐसी योजनाओं को आप छोड़ देंगे जिसमें आप सफलता पा ही नहीं सकते हैं और उन योजनाओं की तरफ बढ़ जाएंगे जहां पर आपको सफलता मिल सकती है। ये आप समझदारी वाला काम करेंगे।
दिनांक आठ से दस के मध्य का समय ठीक नहीं है। किसी से बेवजह लड़ाई झगड़ा हो सकता है, किसी से बेवजह आपका वाद विवाद हो सकता है, शारीरिक स्वास्थ्य खराब हो सकता है। यह समय विशेष अच्छा नहीं कहा जाएगा। यात्रा की में कष्ट हो सकता है, बातचीत में लड़ाई झगड़ा हो सकता है, तू तू मैं मैं हो सकती है। ग्यारह और बारह तारीख को व्यावसायिक गतिविधियां सामान्य रूप से चलेंगी। यह समय मिले जुले फल देने वाला होगा। आपको पढ़ाई लिखाई बहुत अच्छे तरीके से करनी होगी और अपनी पढ़ाई लिखाई के साथ साथ बेहतरीन एग्ज़ाम वगैरह भी देने होंगे ताकि आपके कला प्रदर्शन का पता चल सके कि आपने क्या पढ़ा क्या नहीं पढ़ा। एग्ज़ाम में उसके रिजल्ट जब आएगा तो पता चल जाएगा कि आपकी पढ़ाई लिखाई कितनी सीरियस होकर थी। तो इस समय में बहुत ही मुश्किल घड़ी है मेष राशि वालों के लिए, संभल संभल कर रहना है और आपको व्यावसायिक गतिविधियों में शामिल होने की भी जरूरत पड़ सकती है। तो आप एक बेहतरीन समय को बिताएंगे व्यवसाय को अच्छा चलाकर। प्रशासनिक अधिकारियों से, सरकारी अधिकारियों से आपकी काम की वजह से जान पहचान हो सकती है। इस वजह से आपके कुछ पैसे भी खर्च हो सकते हैं। आर्थिक स्थिति में इजाफा ज़रूर होगा। तो समय के चलते चलते आप देखेंगे कि आपको बहुत सारे परिवर्तन करा गया ये आने वाला सप्ताह। बेरोजगारों की कार्य की स्थिति बढ़ेगी, यानी कि उनको बेरोजगारों को काम मिलेगा, मेहमानों का आगमन होगा, उनसे मिलकर दिल प्रसन्न होगा। चौदह तारीख को सभी प्रकार की सुख सुविधाएं आपको मिल जाएंगी। आठ जनवरी 2023 की बात करें तो आज का दिन तनाव और समस्याओं से मुक्ति पाने के लिए अच्छा है। आज का दिन पारिवारिक मित्रों के साथ बिताने के लिए बहुत अच्छा है। किसी सांप्रदायिक का फिर से करेंगे, फिर से किसी सामाजिक कार्यक्रम में जाकर वहां पर शिरकत कर सकते हैं, कोई नया वाहन ले सकते हैं। माता पिता से धन प्राप्ति के लिए दिन अच्छा है। आपके संबंध माता जी से शुभ बने रहेंगे। आज का दिन जमा पूंजी बढ़ाने का है। काम व्यापार में वृद्धि होगी। 9 जनवरी 2023 की बात करें तो आपको आपकी माता जी का साथ और सहयोग प्राप्त होगा। यदि आप कोई संपत्ति खरीदना चाहते हैं तो आज का दिन शुभ है। आज के दिन आपको एयर कंडीशन, रेफ्रिजरेटर, घर के लिए छोटी बड़ी चीज़ें, mixie, TV, fridge, cooler, AC, जो भी कुछ आपको ज़रूरत है वो खरीद सकते हैं। लैपटॉप, मोबाइल वगैरह खरीद सकते हैं। परिवार के साथ घूमने फिरने जा सकते हैं। जीवन साथी के साथ रिश्ते मधुर रहेंगे। घर को और अच्छा बनाने के लिए घर में कुछ बदलाव कर सकते हैं, पुरानी चीज़ें हटाकर नई चीज़ें ला सकते हैं, घर को और अच्छा सजा सकते हैं। दस जनवरी की बात करें तो आज का दिन प्रसन्नतादायक रहेगा। आपको शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। प्रेम संबंध में आप सफल रहेंगे। नए प्रेम संबंध बन सकते हैं। आपकी जमा पूंजी बढ़ेगी। आज का दिन जुआ, शेयर मार्केट में निवेश कर सकते हैं। आज आपका दिन ठीक रहेगा। आप बच्चे हैं तो पढ़ाई लिखाई ठीक रहेगी। व्यापारियों का व्यापार बढ़ेगा। नौकरी में उन्नति करेंगे, नई नौकरी लग सकती है।
ग्यारह जनवरी 2023 की बात करें तो आज का दिन विद्या में सफलता प्राप्ति के लिए अच्छा है। नौकरी करने वाले लोग अपना कार्य पूर्ण आत्मविश्वास के साथ करेंगे। आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, मन अच्छा रहेगा, आपके मन में प्रसन्नता और उत्साह बना रहेगा। किसी पारिवारिक या सामाजिक उत्सव में भाग लेंगे, व्यापारियों का व्यापार बढ़ेगा, किसी लंबी यात्रा पर जा सकते हैं। खेल कूद में आप अच्छा प्रदर्शन करेंगे और खेल कूद की वजह से आप किसी सरकारी नौकरी के लिए भी क्वालिफाई कर सकते हैं, यानी स्पोर्ट्स कोटा से। बारह जनवरी की बात करें तो विद्यार्थी अध्ययन में रुचि लेंगे। प्रेमी युगल जोड़ों के लिए दिन अच्छा रहेगा, सौभाग्य का रहेगा, व्यापार में महत्वपूर्ण निर्णय लिए जा सकते हैं। आपकी नौकरी अच्छी है, आप अच्छे से दिन बिताएँगे और सामान्य रूप से आप आगे बढ़ते हुए चले जाएँगे। धन का निवेश कर सकते हैं। आज आप बच्चों को पॉकेट मनी कुछ ज़्यादा दे सकते हैं। आज का दिन अच्छा रहेगा, समय उत्तम रहेगा, खर्च थोड़ा सा बढ़ेगा। तेरह जनवरी की बात करें तो आज का दिन विद्या में सफलता प्राप्ति के लिए बहुत ही अच्छा है। नौकरी करने वाले लोग अपने कार्य काम को पूर्ण आत्मविश्वास के साथ करेंगे। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, मन अच्छा रहेगा, आपके मन में प्रसन्नता उत्साह बना रहेगा। पारिवारिक और सामाजिक कार्यों में आप भाग लेंगे और उन्नति के उद्देश्य से आप खूब तरक्की करेंगे, आगे बढ़ते चले जाएँगे और आप देखेंगे कि आपको बहुत अच्छे बहुत अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है। आपकी छोटी से छोटी काम की तारीफ होने वाली है। जीवन साथी से रिश्ते अच्छे, ससुराल से रिश्ते अच्छे, दोस्त यारों से रिश्ते अच्छे, तो सभी से रिश्ते अच्छे रहेंगे। चौदह जनवरी की बात करें तो आज आपका स्वास्थ्य ढीला रह सकता है। आपके छुपे हुए शत्रु आपको परेशान कर सकते हैं। अपने मन की बात किसी को न बताएँ, शांत रहें और जितना संभव हो सके चुप चुप रहकर काम करें। और किसी भी परीक्षा प्रतियोगिता में जब आप बैठने जा रहे हैं या उसकी तैयारी कर रहे हैं तो उसमें भी अपने एग्ज़ाम को चुपचाप जाकर दें, किसी को बताए नहीं कि मैं एग्ज़ाम देने जा रहा हूँ, क्योंकि अगर कोई टोक लगी तो फिर काम बिगड़ जाएगा। आप संघर्ष करें, सफलता अवश्य मिलेगी और आपके कोई अनावश्यक वाद विवाद है किसी से तो वो भी दूर हो जाएँगे और आप परिवार के साथ वक्त बिता पाएँगे। ये था आपका पूरे सप्ताह का हाल। अब जानते हैं उपाय, क्या उपाय करें जिससे हमें लाभ होगा। 76% आपको शुभ परिणाम मिल रहे हैं, छः नंबर आपके लिए लकी रहेगा। और अब बात करते हैं मेष राशि के लिए उपायों की। आपने पूरा वीडियो देखा अपनी राशि का। अब बात करते हैं कि कैसे और समय को बेहतर बनाया जाए। तो उपाय क्या करना है, हनुमान जी की उपासना करनी है, शिव जी की उपासना करनी है, जो आप लंबे समय से करते आ रहे हैं। इसके साथ साथ आप लोग मंदिर जाना शुरू कर दें, भगवान विष्णु की उपासना करें, भगवान श्री राम की उपासना करें, मंदिर में जो भी भगवान आपके विराजित हैं उनकी उपासना करें, कुल पुरोहित की सेवा करें, मंदिर में श्रम दान करें। श्रम दान समझते हैं, श्रम यानी शारीरिक श्रम, यानी कोई सेवा करें इस साल बढ़िया रहेगा। और अपनी कमाई का एक छोटा सा हिस्सा उन जरूरतमंद लोगों को दें जो वाकई में जिनको धन की आवश्यकता है या अन्न की आवश्यकता है।
तो आपके लिए आने वाला वक्त और भी बेहतर हो जाएगा। और कुत्तों को कुछ ना कुछ खिलाते पिलाते रहें, उनकी सेवा करें, चाहे वो स्ट्रीट डॉग हों, चाहे वो अपने घर के पले हुए डॉग हों, उनकी सेवा अच्छी तरीके से करें, उनको खिलाते पिलाते रहें और आनंद में समय बिताते रहें। तो यही छोटे-छोटे से उपाय अगर आप करते रहे तो ये साल इतना बेहतरीन बीत जाएगा कि आप इसका अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते हैं। तो धर्म से जुड़िए, कर्म से जुड़िए और अपनी कमाई का एक हिस्सा धार्मिक कार्यों में लगाइए। और सेहत को अच्छा रखना है, दिमाग को अच्छा रखना है तो योग, प्राणायाम, मेडिटेशन, सूर्य नमस्कार को अपने जीवन का एक हिस्सा बना लीजिए। सारी जिंदगी स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा, पैसा भी आता रहेगा और सोच विचार भी अच्छे रहेंगे। तो इतना करके देखिए, इतनी सलाह मानिए मेरी, आपका आने वाला 2023 का बचा हुआ वक्त बहुत ही बेहतरीन होगा और वर्तमान से, आज से ही आप धनवान बनने शुरू हो जाएंगे। तो यही थी आपके लिए स्पेशल टिप्स। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, बेल आइकन के बटन को नहीं दबाया है तो दबा दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जन्म कुंडली बनवाना चाहते हैं तो दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। आपका समय बहुत ही शुभ हो, ऐसी हम ईश्वर से मंगल कामना करते हैं। नमस्कार।